आज का एक और एपिसोड है एंशिट इंफ्रा के बार में भगवान बुद्ध के टाइम का इंफ्रास्ट्रक्चर जब हडपन सिविलाइजेशन खतम हो रही थी तो जो नए सिटीज इंदिया के अंदर आर्दे उनके बार में पॉड़कास्ट है निश्चित रूप से 100-200 साल में लोगों ने ये टेखनीक डेवलब की किस तरह से आइरन ओर है उसको पिखलाया जाए लोहा तयार किया जाए वेस्टर्न स्कॉलर्स ने मेंली ये कहा कि डार के एज है क्योंकि हमें आर्कियोलजी से बहुत ज्यादा मदद नहीं मिलती है बुद्ध ने खुद ये शिक्षा दिया है हर भीक्षु को दो तीन चीजें अपने साथ लेकर चलना पड़ता है एक जोला दूसरा भीक्षा पात्र तीसरा सुई ये आवश्यक था हर भीक्षु को रखना अंगुली माल पहले अच्छा आदमी था बाद में किसी कारण इसकी माला बनाएंगे तेश के अंदर दुनिया का सबसे बड़ा म्यूजियम बनने की बात्चीच चल रही है आपकी क्या जानकारी इस बारे में सरक क्या बताना चाहेंगे आप सर प्लीज बनाएगे जे की सुपर पॉड़कास्ट की जनता एक बार फिर से आपका सौगत एक और कमाल और धमाकेदार एपिसोड में आज का एपिसोड किस बारे में आज का एक और एपिसोड है एंशिट इन्फरा के बारे में भगवान बुद्ध के टाइम का इंफ्रास्टुक्चर जब अगर आप खुद रिसर्च करेंगे आपको बता पड़ेगा कि कितने बड़े गेस्ट के साथ बैठने का सौभाग गया जाए तो आईए जानिये क्योंकि नॉलेज आपको मिलेगी कमाल की अन बिलीवेबल नॉलेज बहुत सारी चीज़ों के बारे में सर बहुत-बहुत म्यूजियम को अच्छे से गूमना है मलब अच्छे से तो सार अच्छा तो कितना भी अच्छा हो सकता है पर एक आम आदमी को अच्छे से गूमना है तो कितना समय उसको निकालना चाहिए आम आदमी को तो आदे दिन मतलब तीन से चार घंटे कम से कम करेगा तो आदमी को पता चल सकेगा कि नियुजिएम में क्या है किस तरगी चीजें हैं हमारी संस्कृति क्या है कबसे संस्कृति सबता करूं दे हुआ हुआ हमारा लास्ट पॉड्कास था मिस्टर वीयरन प्रभाकर के साथ वो भी बहुत ही माने वे archaeologist थे, सर ये उनसे हमने Indus Valley Civilization के बारे में बात की, हड़पन Civilization के बारे में बात की सर अब हमने वो journey उनके साथ cover करी अब मैं जानना चाहता हूँ सर आपसे कि जब हडपन Civilization खतम हो रहा था तब देश में दुनिया में क्या हो रहा था सर, उस समय पे क्या हो रहा था कोई नया Civilization आ रहा था क्या चल रहा था सर भारत की बात करें तो भारत में जो हडपन Civilization था जिसको लोग Indus Valley Civilization भी कहते हैं लेकिन आज जब ज़्यादा तर खोज हो सकी है ड्राइड रिवर बेड जो है सरस्वती बड़ी विशाल नदी जिसका उलेक वैदिक साहित में भी आता है तो जो उसका ड्राइड रिवर बेड है उसकी स्टडी जियोलजिस्ट ने की है और उसकी सेटलाइट इमेजरी से उसका पता चलता है नदी का जो सूख गे उस नदी के किनारे अधिकांश ये जो हडपन साहिट है लोग बसे थे लेकिन सरस्वती से ले करके इंडस यानि सिंदु नदी तक लोग बसे हुए थे जब इसकी शुरुवात हुई थी 1920 के रारंभ में उस समय इंडस वैली सिविलिजेशन कहते थे लेकिन आज इसको इंडस वैली सिविलिजेशन ना कहके इंडस सरस्वती civilization लोग मानते हैं क्योंकि सरस्वती घाटी में अधिक से अधिक site मिलते हैं और ये सरस्वती नदी जो है हिमालय से निकल कर और हरियाना पंजाब होती हुई और फिर आगे राजस्थान और गुजरात की तरफ जाती थी इन sites में हम ये देखते हैं कि वैदिक literature देखें तो हमें पता चलता है सरस्वती नदी के सूखने का और विनशन शब्द आया है एक स्थान के लिए कि जहां सरस्वती सूख गई उसका विनाश हो गया अब इसके बहुत सारे कारण थे टेक्टोनिक मूव्मेंट्स हुए हिमाले में एक धारा सतलज की तरफ चली गई और दूसरी धारा जम नगती और इस तरह से यह स्थिती लगभग तेरसो चौदासो इसापूर में प्रारंब होई अब जो तेरसो चौदासो इसापूर का समय है वहां से ले करके छटी शती इसापूर जब हम देखते हैं कि बुद्ध महावीर जैसे धार्मिक नेताओं का उद्भव होता है और वो धर्म का प्रचार करते हैं एक सेकंड अ अर्बनाइजेशन फिर से शुरू हुआ नगर, नगरी सभिताबढ़ी, कौशामभी, आईचेत्रा, राजगाट तो इन दोनों के बीच में साथ-ाठ सो साल का अंतर दिखला ही देता है यह जो साथ सो साल या आठ सो साल तक भी कुछ लोग मानते हैं यह जो समय है इसको वे आर्कियालजी से बहुत ज्यादा मदद नहीं मिलती अच्छा इतना एक्स्ट्रीम पर गया हुआ सिविलिजेशन था इंडर सरफस्वती सिविलिजेशन जो था वो अचानक हम देखते हैं कि समहप्त हो जा रहा है और अगला सिविलिजेशन जो आ रहा है जो अर्बनाइज थारा काम भी नहीं हुआ था और कोई ऐसी चीज़ें नहीं मिलती हैं जो मारकर हो एक बड़े सिविलिजेशन की तो इसलिए लोगों नहीं इसको नाम दिया खास्तोर से वेस्टर्न स्कॉलर्स नहीं यह नाम दिया कि यह डार्क एज है तो वो जो इंडर सरस्वती के पीरि है अब चेंच हो गया इंडर सरस्वती civilization है यह डपन civilization वह एक चलकौलिथिक civilization है जो तांबे और पत्तर के आवजार हत्यारों को यूज करने वाली civilization थी तो उसको कहीं कॉपरीज कहा गया है कहीं चलकौलिथिक चेज कहा गया है अब हमें भाःत से ऐसे साइट नॉर्थ दोनों में मिल रहे हैं, जहां दो हजार इसापूर के आसपास और उसके बाद भी, civilizations, खासतर वर से cultures, डेवलप हो रहे थे और continue कर रहे थे. तो बहुत सारे नए sites के excavation हुए है, explorations के माध्यम से पता चला है, जहां equations नहीं हुए है, उन sites पे, mounds पे, वही material मिल रहा है, जो excavated remains में मिला है, और जिसके आधार पे हम यह कह सकते हैं, कि देड़ हजार, दो हजार इसापूर तक के बहुत सारे site, हर area में इंदुस्तान में मिल रहा है. तो अब डार्क एज वाली जो वाला जो concept था, पहले दिया गया था, वो समाप्त हो जाता है. अब बात आती है कि यह जो second organization है, वो क्या second organization उसको कहा जाए? अब तो नहीं कहा जा सकता सर. हाँ, लेकिन उसमें ऐसा है कि चलकोलतिक एज में तो लोग रह रहे थे, उसके बाद फिर iron age आती है, iron age में iron का अविशकार हुआ, और धीरे धीरे करके iron यानि लोहे का प्रयोग बढ़ता गया, और एक तरह से देखा जाए तो आजार हत्यार बनाने में लोहे का प्रयोग अधिक बढ़ गया, और उसमें एक तरह से टेक्नोलोजिकल चेंज हम देखते हैं कि आ गया, लोहे का अविशकार करीब करीब 1300-1400 इसापूर में होता है, और ये वही समय है जब हम इंडस सरसुती के समाप होने का समय देख रहे हैं, वही समय है जब लोहे का अविशकार हो को बनाने में कुछ समय लगा होगा, निश्चित रूप से 100-200 साल में लोगों ने ये टेक्नीक डेवलप की कि किस तरह से जो और है, आईरन और है, उसको पिखलाया जाए, निश्चित रूप से 100-200 साल में लोगों ने ये टेक्नीक डेवलप की कि किस तरह से जो और है, लोहे के आउजार हथियार भरपूर मात्रा में शुरू हो गया। मेरे हिसाब से वही समय है जब एक अर्बनाइजिशन का नया दौर शुरू हुआ, सेकेंड अर्बनाइजिशन तो नहीं कहेंगे, लेकिन उसको उसमें चुकि टेक्नोलोजिकल चेंज अचानक आया, तो उसक देखते हुए एक नया दौर शुरू हुआ, वेस्टरन कॉंसेप्ट जो है अर्बनाइजिशन का, उसको किनारे रखना पड़ेगा, तो हमारा कॉंसेप्ट कैसर अर्बनाइजिशन है? हमारा जो नौलिज था, जो पुराना नौलिज सिस्टम चल रहा था, वेदिक काल से ह जो यह लेता है, उसमें हम इस बात में विश्वास नहीं करते थे, कि हम उचे एचैल कायें बनाएं, पत्थर के जली एंटों के घर बनाएं, बलकि हम इस बात में विश्वास करते थे कि मौसम के हिसाब से जो हमारे घर हो वो सुरक्षित भी रहे और साथ-साथ गर्मी, बरसाथ और जाड़े में लोग आराम से अपने घरों में रह सकें सर अब बुद्ध की जर्णी की तरफ जाते हैं अब बुद्ध इमर्ज हो रहे हैं महावीर इमर्ज हो रहे हैं इनकी जर्णी पर अगर आप हमें ले चलेंगी यहां से जब आपको जो नॉलेज वो शेर करें तो बताइए सर क्या हो रहा है उस समय पर लेटर वेदिक पीरिड में बहुत सारी यग्य हमन और इस तरह की चीज़ें डेवलप हो रही थी उनसे थोड़ा अलग हट करके बुद्ध और महावीर दोनों ने शिक्षा देनी शुरू कि कि हमको अपने भले के लिए अपने सोसाइटी के भले के लिए देखना है और यह जो प्रताएं हैं उनसे थोड़ा अलग हट करके देखना है लाइफ क्या है इसकी बात की उन्होंने और एक अच्छा जीवन व्यतीद करने के लिए क्या हम रास्ता अपनाएं वो बताया उन्होंने ये बताया कि पूरे दुनिया में दुख है और दुख का कोई कारण होता है दुख का निदान की तरफ ले जाने वाला मार्ग है उस मार्ग को अगर हम फॉलो करें अपनी लाइफ को सुधार सकते हैं और जिसे हम कहें निर्वान के पत्थ पर आगे बढ़ सकते हैं और इसके लिए उन्होंने कहा कि जैसे वीना के अगर वीना के तारों को कस दिया जाए उसको जादा तो तार तूट जाएंगे ऑगर उनको डिला छोड़ दिया जाए वीना भी नहीं बजेगी वीना को नियंतरित करने के लिए एक पॉटिकलर तौर पे अगर हम उन तारों को लगा करके उस संबद करके और ना आलत से वाला या भोग विलास वाला जीवन ब्यतीत करोगे, तो आपका जीवन सुधरेगा, ये बुद्ध हों या महावीर हों, इन सब ने इस तरह की शिक्षा दी, और उसका असर पड़ा समाज के ऊपर, और ये दोनों धर्म काफी विक्सित हुए, और इन दोनों के अलावा और भी बहुत सारे इस तरह के, वो एक तरह का पुनर्जागरण था, और उस पुनर्जागरण के उसमें बुद्ध महावीर के अलावा भी दूसरे आचारी हुए, चिंतक हुए, जिन्होंने समाज को एक राह दी, तो ये लगभग छठी शताबदी इसापूर के अस-पास ये घटनाए हैं, और इनका धीरे-धीरे करके समाज पे और पोलिटिकल वातावरान पे भी असर हुए, उस टाइम का इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा था, अगर हम, क्योंकि हम एक इंफ्रास्ट्रक्चर ओरिएट पॉड्कास्ट हैं, तो जब बुद्ध अपनी त्रिपिटक हैं, या इसी तरह से आगम और दूसरे पुस्तके हैं, जिसमें तीर्थंकरों का विशेश रूप से महावीर से संबंदित उलेख आते हैं, उनमें बड़े नगरों का भी उलेख है, ग्रामों का उलेख है, निगमों का उलेख है, जो बड़े नगर हैं, उदा बाद में स्रावस्ति हो गए तो अयोद्यय भी एक नगर था, श्रावस्ति नगरी के रूप में बिक्सित हुई, उसके बाद मगद में राजग्र बड़ा नगर था, सर पुस्तोकों में जिकर मिल रहा है, नगरों का, निगमों का और ग्रामों का, तीनों में सर क्या फ्रखु से और आप जो बता रहते हैं हो बताईये सर। कृम शाह बताते हैं, जैसे नगर है, उसमें श्रावस्ति की चर्चा किया, राजगरीग क की की चरचा किया, जो मगद की राजधानी थी इसी तरह से उजेनी थी जो अवंती की राजधानी थी कौशामभी इलाभाद के पास या प्रयाग राज के पास वो वत्स जनपत थी था उसकी राजधानी थी ये सभी ऐसी जगहें थी जिनका प्रारम हम देखते हैं कि लगभग एक हजार नौसो इसापूर के असपास शुरू हो गया और बुद्ध महावीर के समय में आते आते ये एक सभी बड़े नगरों के रूप में विक्सित हो गया तो कभी-कभी हम देखते हैं कि इन नगरों में बुद्ध या महावीर निवास कर रहे हैं वर्षावास उनके धार्मिक जीवन का एक अंग था वर्षात के तीन महिने होते हैं उसमें विक्षू नगरों से दूर से क्लूड़ेड लाइफ लीड करते हैं वो इस तरह से रखा गया है कि वर्षात में लोगों को परिशानी ना हो खास तोर से जो ग्राम नगर और निगम के लोग हैं वहां अगर भीगा हुआ कोई व्यक्ति जाएगा उसको परिशानी होगी है और जहां जाएगा उसको परिशानी होगी है तो ऐसे में वर्षावा का प्रोविजन किया गया था संग में जिसमें तीन महिने भिक्षु अपने सेक्लूडेड लाइफ लीड करते थे बुद्ध के ही समय में यह संगाराम बनने शुरू हो गय थे जो बड़े राजा और दूसरे सेठ महाजन हुआ करते थे वो डोनेशन्स दे करके संगाराम स्ट्रीज उनका निर्मान करवाते थे और वो इसी लिए कि वहां जाकर के वर्ष के तीन महिने वर्षा के समय लोग रहें और उसके बाद फिर घूमना शुरू करें जगे जगे जाएं लोगों को उपदेश दें उनको लोग भी आदर करते थे उनको समान देते थे तो उन नगरों के अलावा बहुत सारे निगमों का उलेखाता है जिगम होते थे जो कार्पुरेट गिल्ड्स जिसको हम कहें जो व्यापारी क्ष्रेणियां थी अच्छा उनके जैसे कोई रेशम का व्यापार करने वाले लोग एक जगे एक अठे हो करके वस्तों का आदान प्रद कषबा जैसा बन जाता था लेकिन वहां का मुख्य जो कारिय है जो आजीवका का माध्यम है वो कोई न कोई एक पर्टिक्लर व्यापार करता है तो वह इस तरह की छोटे शहर जो है वो निगम हो लग नगर पूरा पॉलिटिकल सिस्टम हो गया पूरा पॉलिटिकल कैपिट सारे गाहों को मिला करके निगम के अलावा भी जो छोटे-छोटे establishment थे जहां खेती बाड़ी और पश्पालन और इस तरह की चीजें लोग विवस्था करते थे और रहते थे वो ग्राम ग्राम थे तो ग्राम निगम और नगर नगर जी इन तीनों का ऐले बुधिस लिटरेचर में भतायत से हता है खास तरह से उस सहले में जब बुधियातरा कर रहे हैं इस तरह से उदुने खात्नेया की जैसे राजगीर से बुद्ध चले वाइसाली जा रहे हैं, वाइसाली एक दूसरा बड़ा नगर है, राजगीर से वाइसाली जा रहे हैं, तो रास्ते में कोई गाओ उस गाओ का नाम, फिर कोई निगम पड़ा, उसका निगम जहां ठहरे इसका नाम, फिर वैशाली से लंबी यात्रा होती थी श्रावस्ती की, उस बीच में बहुत सारे नगर, छोटे नगर, निगम और गाहों आते थे, उनके जगे जगे नदियां क्रॉस करनी पड़ती थी, तो उन सब के उलेखुस में, ज़े रियात्रा करते कैसे थे बुद्ध मतलब पैदल पूरी यात्रा करते थे, और अकेले भी नहीं, पाँच-पाँच सोल भीक्षों के साथ, तो कई बार इस तरह का आता है, उलेखुस में पाली सायती में अध्धान मग कहा जाता है, जो हाइवेज है, हाइवेज पे कोई सार्थवाह जा रहा है, जैसे वैशाल सार्थवाह चला तक्षिला के लिए जा रहा है, तो सार्थवाह में बहुत सारी बैल गाड़ियां और सामूह जारे लोग होगा, उनके साथ साथ हो लेते थे, जिससे रास्ता ना भटके, और उनको खाने पीने की विवस्था सार्थवाह कर देते थे, अगर भीक्षों के स उन लोग उपर बहुत ज़्यदा बर्डन पड़ेगा, किसी गाउं में पहुंचे, रात में वहां रुके, तो लोग करते थे, वो भी करते थे, अगर सार्थवाह के साथ निकल गए, तो आसानी से जाते थे, लोग परिशान भी नहीं करते थे, क्योंकि ये human nature है, जैसे अं अंगुली माल, वो इश्रावस्ती का एक डाकू था, पहले अच्छा आदमी था, बाद में किसी कारणवष बन गया, और उसने इपरण किया था कि हम लोग की उंगलियां काट करके उसकी माला बनाएंगे, तो जब सौ उंगली इकठी हो जाएगी, तब उसकी पूरी माला बनाएंगे, तो निन्यानवी उंगलियां उसने इकठी कर ली, उसने बुद्ध को देखा तो कहां रुख जाओ, खड़े रहो तो जा नहीं सकते, तो उन्हें कहां मैं खड़ा हूँ, क्या करना चाहते हैं, आओ मेरे पार, तो मैं तुमाई उंगली काटूंगा, काट लो, इस तरह से फिर उनका जो संवाद बना आगे, तो उसमें वो इतना प्रभावित हुआ, कि उसने अपनी जो निन्यानवी उंगलियां थी, अलग ठेका और देरे देरे करके वो भिक्षू बन गया, फिर अपने पुराने जो जीवन था उस तरह से उसने जीवन यापन किया, तो इस तरह की बहुत सारी कहानिया भी आती है, अब ऐसे में यह है कि जो रास्ते में बहुत सारे ग्रामों का सैकणू गाओं का उले खाता है पाली साहित में, और हम्लव ने जो एक्स्प्लोरेशन किये, उसमें बहुत सारे नगरों और ग्रामों और निगमों की पहचान की, दो तरह से पहचान की, एक तो उन जगों पे नाम की सिमिलारिटीज देखी, कि जैसे नगरक निगम उले खाता है कि कोसल का एक निगम था, नगरक निगम था, तो बस्ती जले में आज भी नगर करके वो एरिया है, तो वहां जा करके देखा कि यहां कोई पुरानी इसे मिलती हैं, पौटरी, सिरामिक्स, दूसरी चीज़ें वहां उपलब्ध हैं, तो इससे अंदाज लग जाता है कि यह वही नगरक निगम है कुराना, जिसे आज भी हम नगर कहते हैं, वर्ड की सिमिलारिटी, कुराने शब्दों की आज की और वहां की एंटिकुटी, ज इन सब का ध्यान रखते हुए, अमनों बहुत सारी जगों को अइडेंटिफाई भी किया, तो इस तरह से यह ग्राम नगर और मॉनेस्टरी एक तरह से गेस्थाउस हो गए उस समय के समझू मैं कि मतलब अगर आपको तीन महीने जाके रहना है और आप तीन महीने आप हजार साल में देख रहे हैं, जो मॉनेस्ट्री डेवलेप्मेंट्स हुए, इस तरह की मॉनेस्ट्री नहीं थी, बुद्ध ने खुद कहा है कि कच्छे घरों में रहो, समझान में जाके रहो, जो विने पिटक है, तुरिपिटक का एक खास हिस्सा है, जिसमें क्या बिनेव होना चाहिए, उनका क्या आचरन किस तरह से निर्धारित हो, उसके बारे में चर्चा है, तो उसमें बहुत सारी इस तरह की बातें आती है, कि भिख्शू को किस तरह का चीवर पहनना चाहिए, कपड़ कैसा पहने, तो वो शमेशान पर जाकर कि जो बुद्ध ने खुद ये शिक्षा दिया है, कि जो वहां डेड़ बाड़ी के कपड़े पड़े रहते हैं, उनको उठाओ, उनको काट कोट करके, और हर भिख्शू को दो तीन चीज़ें अपने साथ लेके चलना पड़ता है, एक जोला, दूसरा भिख्षा पात्र, तीसरा सुई, ये आवश्यक था हर भिख्षू को रखना, और सुई इसलिए कि कहीं तुमाया कपड़ा फट जाए, तो सिल लो, एक ही ड्रेस रखो, एक्स्ट्रा, और एक पहन के रखो, उससे नहाते समय उसको धो, और जो साफ ड्रेस है तुमारे पास उसको पहन लो, तो इस तरह से जो मिन करते रहो, जो भिख्षा पात्र है, मिट्टी का हो जाए, अगर गिर के टूट जाए, तो उसको मेंडिंग करो, यहां तक की हमलों को खुदाई में इस तरह के Northern Black Polished Wear और Black Sleeved Wear के बातनों के जो बोल्स हैं, उनके टुकड़े मिले हैं, जिनको तांबे के तार से जोड़ा ग हो तब तक उसको यूज करो, जब नहीं कर पाओगे इतने चूर हो जाए, तब फिर नया तुम्हें मिल जाएगा, तो Monasteries उस समय की अलग थी, Monasteries अलग थी, कच्छी, कच्छे विहार थे, मैंने सारनाथ में Exclusion किया, तो सारनाथ में First Century BC से पहले कि कोई भी Monasteries नहीं मिले, लेकिन mud structures हैं वहाँ, अब यह है कि ऊपर structures मौजूद हैं तो उनको हटाया नहीं जा सकता है, अगर उनको हटा करके और एक बड़ी area में excavate करके mud structures को देखा जाए, तो संबहता वो mud structures, उन Monasteries के structures हैं, जो बुद्ध के समय में develop हुए, और लगभग आशोक या उसके period के और जली इंटों, burnt bricks को यूज में ले आना शुरू किया गया, तो फिर Monasteries की Monasteries बनने लगी, वो एक Quadrangle के रूप में develop हुए, शायद उस समय की, जो बुद्ध के समय की Monasteries थी, वो भी उसी तरह की रही होंगी, Central Asia में हमें कच्छी मिटी की Monasteries मिलती हैं, उस बेकिस्तान म वहां कच्छी मिटी की Monasteries मिलती हैं, तो उस तरह की Monasteries यहां भी रही होंगी, उस समय में, और आगे चल करके एक आसतर से जब कुशान आये, तो उस समय बिल्डिंग एक्टिविटी बहुत जादा बढ़ गए, और burnt bricks की Monasteries बनने शुरू हो गई, बड़े-बड़े विहा करके वहां पूजा पार्ट भी होता था, बीच के आंगन में हर Monastery में एक कुवा होता था, तो यह इस तरह से Monastery का concept डेवलप होता गया, जो आज तक चला आ रहा है, और यही नहीं, नारंदा वगरे में हम देखते हैं कि multi-story Monasteries बनने लिए अच्छा, साथ-साथ-मंजिल की, साथ-मंजिल, हाँ, आज भी अगर वहां के ruins में आप जा करके देखें, तो नीचे एक कमरा दिखेगा, उसके उपर एक और दिखेगा, उसके उपर भी एक और दिखेगा, तो कम से कम तीन मंजिल तो आज भी दिखती है, Monasteries की, जो excavation के बाद exposed हुई हैं, तो यह सिलसल नौवी, दस्वी, ग्यारवी शताबदी तक चलता रहा है, और उसके बाद भी Monasteries डेवलप हुई, लेकिन हमाले में, लदाख में, या अरुनाचल में, ऐसी जगों पर, हमाचल प्रदेश में, ऐसी जगों पर Monasteries डेवलप हुई, जो आज भी वहां Monasteries चल रही हैं. स्थूप और टेंपल वो किस तरह के थे और उनमें क्या खास बात थी और क्या अलग था स्थूप के बाद हम करें तो एक स्थूप चाहती है, तो जैसे एक महाबुदी टेंपल है, जो वर्ल्ड हरिटिज साइट है, बोद्गया में, वो एक विशाल मंदिर है, जो बाद मे बुद्ध ने ग्यान प्राप्त किया था, और उसके बाद फिर अपना उग्देश दिया, जगे जगे, तो वो वरिक्ष चैति का द्रिश है, हमें साची स्थूप में दिखता है, जहां समराथ अशोक अपनी रानियों के साथ जा करके उसकी पूजा कर रहे है, तो अशोक क समय तक वो वरिक्ष चैति के रूप में था, उसके बाद संभवता ऐसा लगता है कि शशांक जो गुपतकाल में एक राजा हुआ, वो बहुत धर्म का विरोधी था, उसने बोधि वरिक्ष को भी कटवाया, और शायद के समय में वो जो वरिक्ष चैति था, वो भी नष्ट हुआ है, और उसके कुछ समय के बाद वो विशाल मंदिर बना, जो महाबुधी टेंपूल कहा जाता है, तो इस तरह से टेंपूल भी बने, लेकिन स्टूप बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है, खास तोर से बुधिस्म की बात करें, बुध के जो वचन है उनके हिसा से बुध से पहले भी स्टूप और चैती, अब उनका क्या स्वरूप था ये कहना बड़ा मुश्किल है, लेकिन जैसे बुध उलेख करते हैं चापाल चैती, या इस तरह की दूसरे चैतियों का उलेख करते हैं, और खास तोर से अगर हम जो बुध के आखरी वचन है, उनक उसमें आनन्द या दूसरे बिख्षू पूछते हैं कि स्टूप किस तरह के हो, आपके जाने के बाद हम किस की पूजा करें, और किन लोगों के शरीर के उपर स्टूप बनाए जा सकते हैं, ये सब प्रशन पूछते हैं, उनका जवाब बुध ने दिया है, उसमें तीन त स्टूप हो सकते हैं, पारिभोगिक, शारिरिक, उद्देशिक और पारिभोगिक, ये तीन प्रकार के स्टूप होते हैं, शारिरिक स्टूप वो है जो किसी की अस्थी या हड़ी के ऊपर बनाए जाए, पारिभोगिक स्टूप वो है जो कोई व्यक्ति, कोई चीज यूज जैसे चड़ी यूज करता है या भिख्षा पात्र यूज करता है या चीवर यूज करता है उसके उपर स्टूप बनाए जा तो वो पारिभोगिक है उद्देशिक स्टूप होता है जिसे मनोती वाले स्टूप कहते हैं कि किसी ने कुछ सोचा कि हमारे यह अच्छा होगा घर में तो हम इस उपलक्ष में एक स्टूप बनाएंगे भगवान के नाम पर देंगे तो जिसे वोटिव स्टूप कहा जाता है तो यह तीन तरह के स्टूप हो अच्छा बनाए जा सकते हैं फिर उनसे पूछा गया कि स्टूप कहां बने तो उन्हान कहा कि यह स्टूप खास पर बनाए जाएं और विशेश रूप से शारीरिक स्टूप के लिए का है ऐसी जगह पर बनाए जाएं जहां बड़े चोराहे हों जो चार दिशाओं में जाने वाले लोग वहां आते जाते हों तो उनकी सब के पूजन के लिए यह स्टूप बनाए जा सकते हैं फिर शरीर पे स्टूप बने है बुद्ध तो एक ही है तो उनके उस पे तो बना देंगे लेकिन ओर किसके बना सकते है तो उनने कहा कि चार लोगों के शरीर पे स्टूप बनाए जा सकते है एक तो बुद्ध स्वाहम, ऋनुसरा प्रत्येक बुद्ध ये मना जाता है कि साथ मानुशी बुद्ध हुए हैं। और अलग-अलग समय में। बुद्ध से पहले भी हुए हैं। और बुद्ध के बाद भी एक दूसरे बुद्ध भविश्य में आएने वाले हैं. अच्छा भी आये नहीं आयने वाले हैं। यह जो प्रतेक बुद्ध हैं, इनके शरीर पे भी स्टूप बनाया जा सकते हैं. तीसरा अरहतों के उपर, जो बहुत पहुंचे हुए विद्वान और समाधी, शील, प्रग्या समाधी से युक्त भिक्षु हुए हैं, उनके शरीर पे बना सकते हैं. और चौथे वो लोग हैं जो चक्रवर्ती सम्राथ हैं, जैसे अश्रोग या इस तरह की जो चक्रवर्ती सम्राथ हैं, उनके अश्रोग तो उस समय नहीं थे, लेकिन एक उदाहरण के तोर पे मैंने काया, कि चक्रवर्ती सम्राट के भी शरीर पर स्टूप बनाए जा सकते हैं. तो इस तरह से स्टूपों में जो विशेश रूप से स्टूप बनने शुरू हुए. बुद्ध के जाने के बाद वो मढ स्टूप बनते थे, मिटी इकठे करके. स्टूप का मतलब ही है जो थोप के बनाया जाए. तो मिटी थोप करके जो बनाया गया वो स्टूप था. जिसमें ज्यादा आलंकरण या कोई ऐसी चीजें नहीं थी. मिटी बह जाती है, खतम हो जाती है, उसको बार-बार बनाना लीपना पड़ता है. तो आगे चल करके ये डेवलिप्मेंट शुरू हो गया महरिकाल से. जब स्टूपों के ऊपर इंकेसिंग की जाने लगी, ब्रिक इंकेसिंग की गई, इंटे लगाए गये. फिर और उसका विस्तार किया गया. उसमें लोगों ने ये देखा कि जानवर वहाँ अंदर जा रहे हैं, कुछ वो कर रहे हैं, तो उनकी वेदिका चार तरफ बनाई गई. वेदिका से घेर दिया गया एक तरह से, इंक्लोजर के अंदर, तो उसके गेट भी बनाए गये. तो बहुत सारे ये जो अंग डेवलप हुए, वो बहुत स्तूप के. उसमें तोरण जो एंटरेंस गेटवे, वेदिका, रेलिंग, फिर एक वेदिका मध्य में भी बननी, शुरू ही स्तूप के, वो वेदिका. और जो स्तूप का विस्तरित स्वरूप था, जिसमें पत्थर से या पकी इंटों से जो इंकेसिंग की गई थी, उसको अंड कहा गया, अंडे के आकार में वो बनना शुरू हुआ. उसके उपर हर्मिका, एक जैसे स्वर्ग होता है, जहां दिव आत्मा या देवी देवता आवास करते हैं, तो वो हर्म, हर्म शब्द का मतलब है, पैलेस. तो वो हर्मिका एक छोटा इंक्लोजर टॉप पे बनने लगा, और छत्रावुली, उसके सेंटर में एक छत्र बनाय गया, जो इस बात का प्रतीक था कि किसी महापुरुष का वहां अवशेश है, तो यह अलग-अलग अंग स्टूप के बने, और यही अंग धीरे-धीरे करके डवलप हुए, महरेकाल में, शुंकाल में, कुशान गुप्तकाल में, और यहां तक की, आगे तक की यह डवलप ह होते हैं, तो इस स्टूप के अलावा, मॉनस्ट्री की बात हमें की, कि जो क्वाड्रेंगल्स होते थे, जिसमें एक कुआ होता था, बीच में सेंटर में, एक श्राइन होता था, जिसमें बुद्ध की मोर्ती होती थी, लोग पूजा करते थे, आंगन जो होता था, वहां ब से बढ़के महाविहार, यह एजुकेशन सिस्टम है उस समय का, हाँ, यह तरह का एजुकेशन सिस्टम था, बुद्धिस्ट एजुकेशन सिस्टम, जो आगे चलकर नालंदा जैसे इनुवस्टी के रूप में डेवलप हुआ, इसके अलावा चैती की भी बात हम कर लें, च उसके पीछे हाफ सर्कल होता था, बाद में उस हाफ सर्कल में स्टूप बनाने लगे, मंदिर और स्टूप दोनों का मिश्रण था, और गज प्रिष्ठाकार होता था, जिसकी जो ओरिजनली लखडी का बनता था, तिम्बर स्ट्रक्चर था, जो अशोक यह उससे पहले ति करके और अशोक के समय तक तिम्बर स्ट्रक्चर चलता रहा, वही तिम्बर स्ट्रक्चर बाद में डवलप हो गया, स्ट्रक्चरल रूप में, हीटे पत्थर का बनाने लगे, और अगर आप वेस्टर इंडिया में केवस में देखें, आजंता में, अलोरा में और दूसरे क में, वहां rocket architecture के रूप में भी वही डेवलप हुआ. Timber structure को अपनाया गया था, तो अगर कारला में आप देखें, तो वहां लकडी अभी भी मौझूद है, जो जिसका function कुछ नहीं है, लेकिन वो सिर्फ ये indicate करती है कि ये लकडी के structure originally बनते थे, तो ये एक अलग concept था, तो चैते का, स्टूप का और विहार का, और इन्हीं विहारों से जो विशाल विहार बनने लगे, उनको महाविहार कहा गया, और वो फिर educational system भी उस से develop हुआ. ये उनका पूरा education system था उनका? ये educational system इसी महाविहार से शुरू हुआ. जैसे नालंदा है, नालंदा शुरू में महाविहार था, बुद्ध ने वहाँ निवास किया था कुछ समय, और वहाँ बुद्ध के शिश्य थे, सारीपुत्र और महामुद गल्लाइन. तो सारीपुत्र की जैनमस्थली भी है, और वहाँ उनका निर्वाण भी हुआ था, नालंदा में. तो नालंदा का प्रारम बुद्ध के समय से हो जाता है, और आगे चलके अशुक के समय में, नालंदा का विकास हम देखते हैं, होना शुरू हुआ, वहाँ टेंपुल साइट नंबर थ्री है, जहां से अरली मटेरियल पहले एक्सकुवेशन में मिला है, 1915 से 1935 तक वहाँ एक्सकुवेशन हुए थे, उसमें मिला था, और आगे चलके गुप्त काल आते आते, उसका बहुत बड़ा विकास हुआ, एक के बगल में दूसरी इस तरह से ग्यारह मोनेस्ट्री वहाँ हमें दिखाई देती हैं, बनी हुए, नालंदा में, और इनके अ तो बहुत विशालकाय थी, और एक सिस्टम जो युनिवस्टी का सिस्टम होता है, एक modern युनिवस्टी का सिस्टम, वो हम देखते हैं कि 5th century AD के बाद से वहाँ शुरू हो गया, और 5th century AD से लेके लगभग 12th century AD तक, वो education system जो पहले महाविहार के रूप में था, वो एक ऐस युनिवस्टी के रूप में, युनिवस्टी के रूप में डेवलप हुआ, जहां ना सिर्फ बाद धर्म और दर्शन की पढ़ाई होती थी, बल्कि वहाँ वैदिक धर्म की, वहाँ व्याकरण की, वहाँ चिकित्सा की, वहाँ प्रद्योगी की, इन सभी चीजों की तो ये बहुत सारी चीजें जो है, जो जैसे नालंदा की फाउंडरी इतनी विक्सित थी, वहाँ के फार्नेस जो एक्सकुवेशन में भी मिली हैं, उनसे सुंदर कॉपर और ब्रॉंस के मूर्थियां बनती थी वहाँ, और वो सिर्फ वहाँ मूर्ती बनाने की विवस्था नहीं थी, बलकि उसके बारे में वहाँ पढ़ाया जाता था, स्टूडेंट्स जो आते थे, जैसे वेंसांग वगरे ने लेख किया है, कि वहाँ पंद्रह सो विद्यार्थी पढ़ रहे थे, और उनको पढ़ाने वाले आचार वहाँ थे, तो ये सारे लेख देखते हुए और वहाँ के जो आर्केलोजिकल माटीरियल है, उसको देखते हुए, वर्ल्ड हेरिटेज कन्वेंशन ने उसको एक युनिवस्टी के रूप में स्विकार किया है, और चुकि उसको नालंदा युनिवस्टी, within brackets, नालंदा महाविहार कहा, तो इससे ये स्पष्ट हो जाता है, कि नालंदा वर्ल्ड का सबसे earliest पहली उनिवस्टी थी, और ये युनिवस्टी को ने भी इस बात को accept कर लिया है, क्या बात है, बहुत है खुब सूरत, सर जैसा कि आजकर सुनने में आ रहा है कि देश के अंदर दुनिया का सबसे बड़ा म्यूजिम बनने की जाएंगे आप सर प्लीज बताइए, अभी तो हम यही कह सकते हैं कि जो राष्ट्री संग्रहाले है, फिलहाल अपने पुराने भावन में है, और युग युवीन भारत के रूप में राष्ट्री संग्रहाले डेवलप होने की का प्लानिंग है, जो निकट भविश्य में नौथ ब्लॉक और साफ ब्लॉक जो राष्ट्री भावन के दो इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स है, वहाँ विश्य का सबसे बड़ा संग्रहाले बनेगा, बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपका समय देने के लिए, इतनी जानकारी देने के लिए, हमें किताबों में नहीं परिशान किया, थैंक यू सर्फ देने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद, यूग यूगिन भारत को भी बहुत जल्दी कवर करेंगे, बागी चीजों को भी कवर करेंगे, इस एपिसोड को ज़रूर देखिएगा, लाइक करिएगा, शेर करिएगा, सब्सक्राइब यूणिवर्सिटी इस कैसी थी, शहर कैसे थे, नगर क्या थे, निगम क्या थे, क्यों सब्वेता हैं, खतम होती हैं या शुरू होती हैं सबके बार में आपको जानने को बहुत कुछ मिलेगा, सब्सक्राइब जरू करिएगा, बहुत बहुत समस्क्राइब, थैंक यू सब झाल